हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग चैप्टर पढ़े फंक्शंस और आज की क्लास में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे domain, codomain and range of a function. Domain, codomain and range and range of a function. तो चलिए देखते हैं यहाँ पर कि डोमेन, कोडोमेन एंड रेंज क्या होता है किसी फंक्शन का। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक फंक्शन ले लेता हूँ। Let let f be a function, f be a function from set A to set B। F क्या है? फंक्शन है set A to set B में। तो इसे हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं, f colon दे के A tends to B। तो इसका भी मीनिंग यही हुआ कि f is a function from set A to set B। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं डोमेन क्या होगा, इस फंक्शन का डोमेन क्या होगा। तो सेट ए को हम लोग कहते हैं डोमेन ऑफ अ फंक्शन, यानी कि अगर आपका एफ ए टू बी में फंक्शन हो तो हमारा सेट ए क्या कहलाएगा, डोमेन कहलाएगा। तो लिख सकते हैं कि the set A, the set A is called is called the domain, the domain of the function, of the function, of the function. ठीक है, एफ ए को क्या कहेंगे हम लोग, डोमेन कहेंगे। और इसे डिनोट कैसे करेंगे, शॉर्ट में डी ओ एम लिखिए और यहाँ पे एफ लिख देंगे, डोमेन ऑफ फंक्शन एफ। इसको क्या पढ़ेंगे, domain of function, domain of function, function F. ठीक है, अच्छा अब बात करते हैं कोडोमेन क्या होगा। कोडोमेन क्या होगा, कोडोमेन क्या होगा। तो अगर आपका एफ ए टू बी में फंक्शन हो, एफ ए टू बी में फंक्शन हो, तो सेट बी को हम लोग क्या कहेंगे, कोडोमेन कहेंगे। तो लिख सकते हैं कि the set B is called is called the codomain, codomain, codomain of the function, of the function. तो कौन सा यहाँ पे फंक्शन है, फंक्शन एफ है, तो ऑफ the function F, यहाँ पे लिख सकते हैं ऑफ the function F. समझ गया ना। तो हम लोग कोडोमेन को कैसे डिनोट करेंगे, कोडोमेन ऑफ फंक्शन एफ। इसको क्या पढ़ेंगे, codomain of function F, समझ गए? अच्छा, अब बात आती है रेंज क्या होगा, रेंज। तो चलिए रेंज को भी डिफाइन कर देता हूं और फिर हम लोग एक एग्जांपल से समझेंगे रेंज क्या होगा। रेंज क्या होगा, तो हम लोग रेंज को ऐसे यहाँ पे लिख सकते हैं, रेंज को ऐसे लिख सकते हैं कि the set of the image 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 of all elements of all elements of set A under the map under the mapping F is called is called the range the range of function f function f and is denoted is denoted denoted by f A से डिनोट कर सकते हैं या फिर range of range of f ऐसे भी लिख सकते हैं। समझ गए? जैसे मैं यहाँ पे आपको एक एग्जांपल लेके बताता हूँ। मान लो यहाँ पर सेट ए है जिसका एलिमेंट है वन टू थ्री फोर और सेट बी है जिसका एलिमेंट मैं यहाँ पे ले लेता हूँ वन फोर नाइन, ठीक है, नाइन के बाद मैं यहाँ पे कर देता हूँ सिक्सटीन ट्वेंटी थ्री, ऐसे मैं कर देता हूँ। और यहाँ पे आपका एफ एक फंक्शन है, किस तरह से देखिए one one two four three nine four sixteen, ठीक है, ये आपका एक फंक्शन है। तो अगर मैं बात करूंगा ये फंक्शन है कि नहीं इसके लिए, तो मैं देख रहा हूं कि इसके हर एक एलिमेंट, ये दोनों पहले तो नॉन एम्प्टी सेट है, और ए के हर एक एलिमेंट बी के किसी ना किसी एलिमेंट के साथ एसोसिएट है। देखो वन वन के साथ, टू फोर के साथ, थ्री नाइन के साथ, देख रहे हैं ना यहाँ पे फोर सिक्सटीन के साथ एसोसिएट है, और ए के किसी भी एलिमेंट का एक से अधिक इमेज देखने को नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। तो ये आपका फंक्शन है, फंक्शन है। तो अगर मैं इसके डोमेन की बात करूंगा तो यहाँ पे डोमेन क्या होगा, तो पूरे सेट ए को, यानी कि डोमेन ऑफ फंक्शन एफ क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर। Codomain की बात करूंगा तो कोडोमेन क्या होगा फंक्शन एफ का कोडोमेन, तो कोडोमेन हो जाएगा पूरे सेट बी को, यानी कि वन फोर नाइन सिक्सटीन ट्वेंटी थ्री। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे रेंज की बात करूंगा तो रेंज के लिए मैंने लिखा है कि set of image of all element element of set A under the map F. ठीक है, यहाँ पे किसी फंक्शन एफ के लिए, मैप एफ के लिए ए के हर एक एलिमेंट का इमेज, ए के हर एक एलिमेंट का इमेज, तो वन का इमेज वन है, वन का टू का इमेज फोर है, थ्री का इमेज नाइन है और सिक्सटीन है। यही ना आपके इमेज हो रहा है, यानी कि हमारा वन फोर नाइन सिक्सटीन इन सब का सेट क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगा फंक्शन का। समझ गए? हम लोग रिलेशन में डिफाइन किए थे कि the set of all first component of order pair जो होगा Domain होता है। तो यहां से भी उससे भी देख रहा है वन टू थ्री फोर हो जा रहा है। रेंज क्या होता है, सेकंड कंपोनेंट का सेट, यही चीज हो रहा है। और पूरे सेट बी को, पूरे सेट बी को आप हम लोग कोडोमेन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने बस थोड़ा सा डेफिनेशन में चेंज किया है, ठीक है, फंक्शन के लिए, लेकिन रिलेशन से भी, रिलेशन वाले डेफिनेशन से भी इसमें आपका काम चल जा रहा है, देख रहा है ना। अच्छा, मैं यहाँ पे एक और चीज देख रहा हूँ कि रेंज के सारे के सारे एलिमेंट जो हैं वो कोडोमेन में मिल रहे हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि किसी फंक्शन का रेंज एफ ए से भी तो डिनोट करते हैं, एफ ए किसके बराबर होता है, रेंज ऑफ फंक्शन के। किसी फंक्शन का रेंज सबसेट होगा किसका, Domain का, सॉरी Domain बोल रहा हूं मैं, कोडोमेन का। कोडोमेन यानी बी का सबसेट होगा, समझ गए ना। यानी कि आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि अगर कोई फंक्शन एफ है तो उसका रेंज जो होता है, रेंज वह सबसेट होता है कोडोमेन, कोडोमेन ऑफ फंक्शन के। ठीक है। अच्छा, मैं यहाँ पे कहूँ कि आप एक डेफिनेशन दो फंक्शन का रिलेशन के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू रिलेशन हम लोग फंक्शन का डेफिनेशन कैसे दे सकते हैं, तो हम लोग लिख सकते हैं कि a relation, a relation F from a set A is from a set A to another, to another set B, to another set B। क्या है F, क्या है F जो है एक रिलेशन है set A to set B में, और इसको हम लोग फंक्शन कब कहेंगे, is said to be a function. हम लोग ये f को, रिलेशन f को फंक्शन कब कहेंगे ए टू बी में, फंक्शन कब कहेंगे, या फिर मैप कब कहेंगे, और मैप या मैपिंग भी लिख सकते हैं। और मैपिंग कहां से, तो from set A to set B. हम लोग f को, है ना, f को set A to set B में फंक्शन कब कहेंगे, तो यहां लिख सकते हैं कि if, if with, with every element, every element of set A, every element of set A, the relation, the relation F relates, relates और एसोसिएट भी कह सकते हैं, associates, associates a unique, a unique, a unique element, a unique element of set B। ठीक है, unique element of set B, ऐसे भी डेफिनेशन दे सकते हैं। तो ये रिलेशन के अकॉर्डिंग फंक्शन का डेफिनेशन हो गया। एक रिलेशन को हम लोग फंक्शन कब कहते हैं? जब, जब ए का, अगर आपका एफ ए टू बी में कोई रिलेशन हो रहा है तो उसको हम लोग फंक्शन कब कहेंगे? जब ए के हर एक एलिमेंट रिलेट कर रहे हो, एसोसिएट कर रहे हो बी के यूनिक एलिमेंट्स के साथ। ठीक है, तो मैंने ये भी बताया था कि अगर कोई एक्स एलिमेंट सेट ए में है और वाई एलिमेंट कोई सेट बी में है तो, और ये एक्स वाई के साथ रिलेट कर रहा हो, एक्स वाई के साथ रिलेट कर रहा हो, तो वाई को एक्स का क्या कहते हैं? इमेज कहते हैं, और एक्स को वाई का प्री इमेज कहते हैं, प्री इमेज कहते हैं, या फिर प्री इमेज कहेंगे या फिर इनवर्स इमेज कहते हैं, इनवर्स इमेज कहेंगे। समझ गए? तो अगर आपका कोई function y equal to f x के फॉर्म में हो तो x के जितने भी वैल्यूज होंगे, x के जितने भी वैल्यूज होंगे, x के लिए x को क्या क्या कहेंगे हम लोग? X को क्या कहेंगे? Y का प्री इमेज कहेंगे, और y को क्या कहेंगे? X का इमेज कहेंगे। समझ गए ना? चलिए अब हम लोग फंक्शन का definition set of ordered pair के फॉर्म में लेते हैं। तो मैं यहाँ पे हेडिंग देता हूं function, function as a set of ordered pair, ordered pair. ठीक है, ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में हम लोग फंक्शन का डेफिनेशन देखते हैं। ठीक है, हम लोग लिख सकते हैं कि a relation, a relation from, from a non empty set, non empty set A to a non empty set B, to a non empty set B is said, is said to be a function, to be a function from set A to set B if, Domain, domain of function f is a. Function f का डोमेन क्या हो, डोमेन हो ए हो। तो एफ अभी यहाँ पे रिलेशन है, रिलेशन एफ का डोमेन क्या हो, ए हो। और दूसरा, अगर कोई element x y one order pair के फॉर्म में हो और ये बिलोंग्स कर रहा हो फंक्शन एफ से, और एक और ऑर्डर पेयर हम लोग लेते हैं एक्स और वाई टू, ये भी बिलोंग कर रहे हो एफ से, तो वहां पर वाई वन वाई टू के इक्वल होगा। तो रिलेशन एफ को ए से बी में फंक्शन कहेंगे, कब कहेंगे, जब रिलेशन एफ का डोमेन ए होगा, रिलेशन एफ का डोमेन ए होगा। तो अब इसका मीनिंग समझो, रिलेशन एफ का डोमेन ए होने का मतलब यह है कि ए के हर एक एलिमेंट का बी में इमेज होगा। पहले देखो ऊपर तो नॉन एम्प्टी सेट मैंने दे दिया, पहला कंडीशन तो हो ही गया कि नॉन एम्प्टी सेट हो गया। डोमेन ऑफ एफ यानी कि रिलेशन एफ का डोमेन ए होने का मतलब कि सेट ए के हर एक एलिमेंट का इमेज हमें सेट बी में मिल रहा होगा, तभी ना सेट ए के हर एक एलिमेंट का इमेज मिल रहा होगा सेट बी में, तभी ना domain of function, domain of relation F क्या हो जा रहा है, ए हो जा रहा है। अच्छा, तो इसका, इससे यही मीनिंग निकलता है कि ए के हर एक एलिमेंट का सेट बी में इमेज होगा, तभी ना ये डोमेन हो जा रहा है, ठीक है, एफ का डोमेन हो जा रहा है, ठीक। दूसरा चीज देखिए, यहाँ लिया है मैंने कि x one y one belongs to F और एक्स और y one, sorry x one y one नहीं, एक्स और y one belongs to F और यहाँ एक्स और y two belongs to F. तो ये दोनों अगर एफ रिलेशन एफ में बिलोंग्स करते हैं तो ये वाई वन जो है वाई टू के इक्वल होना चाहिए, वाई वन जो है वाई टू के इक्वल होना चाहिए। इसका मतलब समझिए, हमें ऐसा कोई ऑर्डर पेयर नहीं मिलेगा, ऐसा कोई ऑर्डर पेयर नहीं मिलेगा जिस, जिस ऐसा कोई ऑर्डर पेयर नहीं मिलेगा रिलेशन एफ में कि जिनका फर्स्ट कंपोनेंट इक्वल हो जाए जब सेकंड कंपोनेंट इक्वल हो तब। क्लियर हो गया? यानी इसका मीनिंग यह हुआ कि सेट ए के ऐसे सेट ए में ऐसे कोई एलिमेंट नहीं होंगे जिनका एक से अधिक इमेज बी में होगा। इसका मीनिंग यह हुआ, समझ गया ना? आप यहाँ एरो डायग्राम से भी समझ सकते हो, ठीक है। मैं एरो डायग्राम से इसको समझाता हूं।
मैं यहाँ पर एक सेट ए ले लेता हूँ, सेट बी ले लेता हूँ, ठीक है। आप ध्यान से देखो, इसमें एलिमेंट वन टू थ्री फोर ले लेते हैं, इसमें एलिमेंट ले लेते हैं ए बी सी डी, ठीक है। इस तरह से मैं मिलाता हूं, ठीक है। ये आपका फंक्शन है ए टू बी में, क्योंकि देख रहे हैं दोनों नॉन एम्प्टी सेट है, इसके हर एक एलिमेंट का इसमें इमेज है और इसमें ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं है जिसका एक से अधिक इसमें इमेज है, तो ये आपका फंक्शन हो रहा है। अगर मैं इसको ऐसे लिखना चाहूं one A two B three C four D, ये आपका एक फंक्शन है। ये रिलेशन क्या है, एक फंक्शन है। तो ये फंक्शन हो रहा है कब, जब देख रहे हैं डोमेन ऑफ एफ, यानी इस रिलेशन एफ का डोमेन क्या हो जा रहा है, ए हो रहा है। तो देखो तो ये डोमेन वाले एलिमेंट ही ना होंगे, पूरा सेट ए हो जाएगा, ठीक है। दूसरा कंडीशन देखिए, X Y one belongs to F. हम लोग यहां पर देखिए, अगर x और वाई वन बिलोंग करता है एफ से, यानी हम लोग मान लेते हैं कि वन ए बिलोंग कर रहा है एफ से। अब देखो इस फंक्शन में अब वन कहीं पे है, वन कहीं पे है, नहीं है, वन इसमें फिर कहीं पे नहीं है। तो वही यहाँ कहा गया है कि x y one belongs to F, और अगर एक्स वाई टू बिलोंग करता है एफ से तो वहां वाई वन वाई टू के इक्वल होगा, ठीक है। तो अगर मैं one one belongs to A और यहाँ one one A one A belongs to F और one A belongs to F लिखता हूं, इसका मतलब यह है कि ये इसके इक्वल है। यानी ऐसा इसका मीनिंग यह हुआ कि ऐसा कोई दो ऑर्डर पेयर नहीं होंगे इस रिलेशन एफ में, रिलेशन एफ में ऐसे कोई दो ऑर्डर पेयर नहीं होंगे जिनके फर्स्ट कंपोनेंट इक्वल हो जाए जब इनके सेकंड कंपोनेंट इक्वल हो तब। समझ गए ना? तो ये दोनों ऑर्डर पेयर आपके रिलेशन एफ में तभी बिलोंग करेंगे जब इनके सेकंड कंपोनेंट, ये सेकंड कंपोनेंट इक्वल होंगे तब। तो ऐसा कभी इसमें नहीं होगा। तो ये जो हमने डेफिनेशन देखा ऑर्डर पेयर के फॉर्म में देखा है। अभी हम लोग जितना फंक्शन के बारे में पढ़े हैं तो उससे अब हमें इतना तो पता लग गया होगा कि रिलेशन और फंक्शन में क्या क्या डिफरेंस है। तो वैसे तो हम लोग रिलेशन के लिए जानते हैं कि अगर आर कोई आर आपका सेट सबसेट हो ए क्रॉस बी का, तो हम लोग आर को क्या कहते हैं, आर को हम लोग रिलेशन कहते हैं from set A to set B. तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि रिलेशन और फंक्शन में डिफरेंस क्या क्या है।
तो रिलेशन में आर को हम लोग रिलेशन कब कहेंगे, जब सबसेट होगा ए क्रॉस बी का, बस यही देखते हैं। लेकिन फंक्शन में अभी मैंने आपको बहुत कुछ बातें बताई हैं, तो चलिए हम लोग इन दोनों में क्या डिफरेंस है इसकी बात कर लेते हैं। तो रिलेशन में हम लोग जानते हैं, हम लोग ये जानते हैं कि आर अगर सबसेट हो ए क्रॉस बी का तो आर को ए टू बी में रिलेशन कहते हैं। तो यहाँ पर ये जरूरी नहीं है कि ए का हर एक एलिमेंट बी के एलिमेंट के साथ एसोसिएट करे, रिलेट करे, ये तो जरूरी नहीं है। तो पहला तो यही हो जाएगा, हम लोग लिख सकते हैं कि there there may be may be some elements elements of set A which are which are not related related to any element of set B। ठीक है, हम लोग बस सबसेट देखते हैं कि नहीं ए क्रॉस बी का, हमें जरूरी नहीं है कि ए का हर एक एलिमेंट रिलेट कर रहा हो बी के एलिमेंट्स के साथ, लेकिन ये फंक्शन में हमें देखना होता है। तो हम लोग लिख सकते हैं इसमें कि ईच एलिमेंट या every element of set A must be related to some to some element to some element of set B। अच्छा, और क्या डिफरेंस है? तो रिलेशन में हम लोग देखते हैं कि ए सेट के एक से अधिक एलिमेंट बी के साथ रिलेट हो सकते हैं। एक आर सबसेट होता है ए क्रॉस बी का, तो हम लोग देखते हैं ना, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूं आर को रिलेशन में कहूँ, यहाँ एलिमेंट ले लूँ वन टू थ्री, और यहाँ पर मान लो मैं लिख देता हूँ ए बी सी, तो अगर मैं वन को रिलेट करता हूँ ए के साथ, वन को रिलेट करता हूँ बी के साथ, टू को सी के साथ, थ्री को बी के साथ, तो ये आपका एक रिलेशन हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है कि इसका एलिमेंट एक से अधिक एलिमेंट के साथ रिलेट है, उससे कोई मतलब नहीं है, बस हमें सबसेट देखना होता है। तो हम लोग दूसरा रीजन ये लिख सकते हैं कि an element of set A of set A may be related to more than more than more than one element one element of set B. अच्छा, इसमें क्या लिख सकते हैं, इसमें ऐसा कोई एलिमेंट नहीं होगा सेट ए में, ऐसा कोई एलिमेंट नहीं होगा सेट ए में जिसके एक से अधिक एलिमेंट बी, बी के एलिमेंट के साथ वो रिलेट करेगा, एक से अधिक एलिमेंट के साथ रिलेट करेगा बी के। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि no element of set A should, should be related, should be related to more than, to more than one element, one element, one elements of set B, more than one elements of set B में नहीं होना चाहिए। तो यही डिफरेंस है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि दो फंक्शन इक्वल कब होते हैं, ठीक है, यानी कि इक्वल फंक्शन क्या होते हैं, इक्वल फंक्शन, इक्वल फंक्शन या फिर आइडेंटिकल फंक्शन भी इसे आप कह सकते हैं। तो इक्वल फंक्शन को हम लोग ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि two functions, two functions, two functions f and g are equal, या फिर आइडेंटिकल भी कह सकते हैं, और identical, identical two function f and g are equal या फिर आइडेंटिकल if, if पहला कंडीशन है कि domain of function f equal हो डोमेन ऑफ फंक्शन जी के, और दूसरा कंडीशन है कि उन डोमेन पे उनके जो वैल्यूज हो वो इक्वल हो। For all x belongs to, x belongs to domain of function f लिखो, या फिर यहाँ और में domain of function, domain of function g, ठीक है, क्योंकि दोनों का डोमेन इक्वल है तो यहाँ पे ये डोमेन ऑफ फंक्शन एफ या डोमेन ऑफ फंक्शन जी भी लिख सकते हैं। तो दो फंक्शन एफ और जी कब इक्वल होंगे, जब उनके डोमेन इक्वल होंगे और उन डोमेन पे उनके वैल्यूज इक्वल होंगे, उन डोमेन पे उनके रेंज इक्वल होंगे, तब हम लोग क्या कहेंगे, उस फंक्शन, उन फंक्शनों को इक्वल फंक्शन कहेंगे। चलिए अब हम लोग इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। मैं यहाँ पर एक सेट ए ले लेता हूँ, ठीक है, जिसका एलिमेंट यहाँ पर है जीरो और टू, और एक सेट बी ले लेता हूँ जिसका एलिमेंट है वन टू थ्री फोर फाइव। अच्छा, एफ आपका फंक्शन है ए टू बी में, और कैसे डिफाइंड है, is defined, is defined by f x equal to two x plus one. अच्छा, दूसरा फंक्शन मैं जी ले रहा हूँ ए टू बी, ये भी डिफाइंड है। कैसे डिफाइन हो रहा है, ए टू बी में फंक्शन जी है और ये कैसे डिफाइन है, जी एक्स इक्वल टू में हम लोग ले रहे हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो ये दिखने में तो अलग अलग है, लेकिन आप देखो दोनों का डोमेन देख रहे हैं सेम है। Domain ऑफ फंक्शन ए और डोमेन ऑफ फंक्शन जी दोनों इक्वल है। डोमेन ऑफ फंक्शन एफ और डोमेन ऑफ फंक्शन जी दोनों इक्वल है। देख रहे हैं ना, ये दोनों का डोमेन है और ये को डोमेन है बी, ठीक है, यहाँ बी इनका को डोमेन है, ये डोमेन है और ये इनका को डोमेन है, समझ रहे हैं ना। अगर एफ ए टू बी लिख रहे हैं तो ए आपका डोमेन होगा और बी आपका को डोमेन होगा, तो दोनों का डोमेन सेम होगा। अब इन डोमेन पे इनके वैल्यूज को देखते हैं। अगर मैं यहाँ डोमेन का एलिमेंट जीरो ले लूँ और इस जीरो को फंक्शन एफ में रखूंगा तो two into zero plus one, one आ जाएगा। और अगर मैं इस डोमेन के वैल्यू जीरो को फंक्शन जी में रखूं तो जीरो का स्क्वायर और प्लस वन, ये भी आपका वन देगा। तो मैं क्या देख रहा हूं कि एफ जीरो जो है जी जीरो के इक्वल है। अच्छा, डोमेन का दूसरा एलिमेंट लेता हूं टू और दोनों फंक्शनों में रखता हूं, तो हो जाएगा two into two plus one, five आ जाएगा। और जी टू यहाँ आ जाएगा टू का स्क्वायर प्लस वन, ये भी आपका फाइव आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या देखा, मैं यहाँ पे ये देख रहा हूँ कि दोनों फंक्शन का डोमेन इक्वल है और इन डोमेन्स पे इनके वैल्यूज भी इक्वल हैं, तो ये दोनों फंक्शन इक्वल हुए, ठीक है। दोनों फंक्शन कैसे है, इक्वल फंक्शन है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आगे हम लोग बात करेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा आपका भारती भवन RAVIKANT SIR, Bharti Bhavan RAVIKANT SIR, RAVIKANT SIR. और तीसरा है आपका RAVIKANT SIR के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे www.ravikantsir.in और यहाँ जाकर सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। और इससे रिलेटेड और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।